किसी को मनाने से पहले ये जरूर जान लेना कि वो तुमसे नाराज है या फिर तुमसे पड़ेसान जीतने वाला ही नहीं बलकि कहां पे क्या हारना है ये जानने वाला भी सिकंदर होता है कहानी सुरू हुई है तो खत्म भी होगी तिरदार काबिल हुए तो याद रखे जाएंगे जब वक्त बुड़ा हो तो पड़ेसान मत होना दोस्त गुजर जाते हैं वो पल भी जिनका गुजरना मुश्किल होता है याद रखना दोस्त जीवन उसका ही सुद्रेगा जो आख बंध होने से पहले आख खोल लेगा दुनिया में अच्छे सभी होते हैं बस उनकी पहचान बुड़े वक्त में होती है उन्हें अपना समझने से क्या फाइदा जिनके अंदर आपके लिए कोई अपनापन ही ना हो पैसा और प्यार नमक की तरह होता है जो जरूरी तो होता है लेकिन जरूरत से ज्यादा होने पर स्वाज बिगड़ जाता है इंसान की अकर तो वाजिब है जनाब पैसा आने पर तो बढ़वा भी फूल जाता है मत कर यकीन यहाँ पलभड की मुलाकात पर जरूरत ना हो तो लोग यहाँ सालों के रिष्टे भूल जाते हैं पूबसूरती इसमें नहीं कि हम कैसे दिखते हैं पूबसूरती इसमें है कि हम दूसरों के साथ कैसा ब्यवहार रखते हैं अगर किसी की आदत देखनी है तो उसे इज़्जद दो और अगर किसी की फितरत देखनी हो तो उसे आजादी दो वक्त के रहते ही खुद को बदल लेने में भलाई है तो कि अगर वक्त ने बदला तो बहुत तकलीफ होती है ये कल्यूग है दोस्त यहां बुड़ों के साथ बुड़ा हो या ना हो पर अच्छों के साथ जरूर बुड़ा होता है जिन्होंने आपको कश्ट दिया है उन्हें भी कश्ट मिलेगा और विश्वास रखना आपको ये देखने का मौका भी मिलेगा मीलो का सफर एक पल में बरबाद हो गया जब अपनोंने कहा कहो कैसे आना हुआ पहले आयू में बड़ों का सम्मान होता था अब आय में बड़ों का सम्मान होता है याद रखना अंधेरे में छाया बुढ़ापे में काया और अंतिम समय में माया किसी का साथ नहीं देते हैं जब तक तुम मर नहीं जाओगे लोग तुमसे दुखी ही रहेंगे और जब तुम मर जाओगे लोग तुम्हारे लिए दुखी रहेंगे वो धागा ही था जिसने छिपकर पूरा जीवन ही मोतियों को दे दिया और ये मोती अपनी ताडीप पर इतराते रहे हर रिष्टे की अपनी अलग-अलग सिमाय होती है लेकिन जब बात आत्म सम्मान की हो वो वहां हर रिष्टा समाप्त कर देना ही उचित है हम एक ऐसे समाज में रहते हैं जहां सुन्दर्ता को रंग से देखा जाता है पिष्टा को मार्क्स से देखा जाता है और सम्मान पैसे देख कर दिया जाता है जरूरी नहीं कि सब लोग हमें समझ पाए कुँकि तराजू सिर्फ वजन बता सकता है क्वालीटी नहीं, कई बार हार इसलिए जरूरी होती है, ताकि हमें पता चल सके कि हमने कौन-कौन सी गलत फाहमिया पाल रखी थी, जिंदगी जीने का सलीका तो बस ठोकड़े ही सिखाती है, वरना सहारा तो इंसान को निकम्मा बना देता है, जबरदस्ती मत मांगना, किसी का साथ जिंदगी में, कोई खुच चलकर आए, उसकी खुजी ही कुछ और होती है, पोटी सी जिंदगी में किस-किस को खुच कड़े साहब, जलाते हैं अगर चिराग तो अंधेरे गुड़ा मान जाते हैं, सुख और दुख बिना अप्वाइंटमेंट के ही आ जाते हैं, हमेशा मानसिक तोर पर तैयार रहें, ताकि सुख में जोस और दुख में होस कायम रहें, वाहिशों से नहीं गिरते फूल जोली में कर्म की साख को हिलाना होगा, चुनहीं होगा कोशने से अंधेरे को, उपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा, जो रुबा हमें ये बताता है, कि जो मक्खन लगाता है, वही चुना लगाता है, नाकत और पैसा जिन्दरी के फल है, लिवार और मित्र जिन्दरी की जड़ है, हम फल के बिना खुद को चला सकते हैं, जड़ के बिना खड़े भी नहीं हो सकते, जेब का वजन बढ़ाते हुए, अगर दिल पर वजन बढ़े, तो समझ लेना कि सौदा घाटे का ही है, दूसरों को दुखी देखकर, जिने कोई दुख नहीं होता, उकसर वही लोग दूसरों को सुखी देखकर दुखी हो जाते हैं, यदि हर कोई आप से खुश है, तो ये निश्चित है कि आपने जीवन में बहुत से समझाओते किये होंगे, और यदि आप सब से खुश है, तो ये निश्चित है कि आपने लोगों की बहुत सी गलतियों को नजर अंदाज किया होगा, कमाल के लोग होते हैं दोस इस दुनिया में टाइम किसी के पास नहीं है लेकिन टाइम पास सभी कर रहे हैं कुछ तकलीफ है जिन्दगी में हमारा इम्तिहान लेने नहीं बल्कि हमसे जुड़े लोगों की पहचान करवाने आते हैं रख लो चाहे आइने हजार तसल्ली के लिए पर सच के लिए तो आखे ही मिलानी पड़ेगी खुद से भी और इस्वर से भी मरने वाले को रोने वाले हजार मिल जाएंगे लेकिन जो जिन्दा है उसे समझने वाला एक भी नहीं मिलता बातों से सीखा है हमने इंसानों को पहचानने का तड़ीका जो लोग जूटे होते हैं वो अक्सर बाते बढ़ी करते हैं ज्यादा कुछ नहीं बदलता है उम्र के साथ पस बच्पन की जिद समझोते में बदल जाती है करने दो बकवास जो करते हैं खाली बरतन और खाली दिमाग हमेशा सोर करते हैं सरीर सुन्दर हो या ना हो पर सब्दों को जरूर सुन्दर होना चाहिए क्योंकि लोग चेहडे भूल जाते हैं पर सब्द कभी नहीं भूलते हमारी बुझदिली मसुहूर है जमाने में क्योंकि हम बदला नहीं लेते बस खुदा पर छोड़ देते हैं